Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे अब से इंडिया भी अपने तरफ से एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग करेगा। एग्जैक्टली कौन सा एयरक्राफ्ट, अगर आप Social media को फॉलो करते हैं तो आपको पता ही है, पूरा Social media जो है वो फ्लडेड हो गया है। गुजरात के वडोदरा में टाटा का एक मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी कल इनॉग्रेट हुआ, जो हमारे पीएम साथ ही साथ स्पेन के जो प्रेसिडेंट है वो भी आए थे। दोनों मिलके ये फैसिलिटी को इनॉग्रेट किया और आगे जाके इंडिया अपने तरफ से C295 military aircraft जो है वो इंडिया में ही प्रोड्यूस होगा। तो नो डाउट ये one of the most important news है आज के डेट में, क्योंकि अगर देखा जाए इंडिया इससे पहले इस लेवल पे कोई भी अपना एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग नहीं किया था। ऑन द अदर साइड ये ऐसा एयरक्राफ्ट है जो no doubt one of the best है। क्यों है बेस्ट ये मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। तो ये सुनने के बाद आपके मन में मुझे पता ही है कि बहुत सारा क्वेश्चंस अराइज होगा, एक एक करके सारा क्वेश्चंस जो है मैं रिजॉल्व करता हूँ। अगर फिर भी कुछ रह जाएगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। पहला जो क्वेश्चन आपके मन में आएगा, एग्जैक्टली है ये C295 ये तो मिलिट्री एयरक्राफ्ट है, ये कैसे इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग हुआ, एग्जैक्टली क्या हुआ ये बताइए। तो पहले बताते हैं आपको हुआ क्या है। इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से डिसाइड किया था जो C295 है ऑलरेडी इंडिया के पास छः है, इंडियन एयरफोर्स ये यूज़ करता है, साथ ही साथ इंडियन मिलिट्री के ज़रूरत पे भी ये C295 को यूज़ किया जाता है। और इंडियन गवर्नमेंट यही C295 का जो स्टेबिलिटी है या फिर हम लोग का जैसे ज़रूरत है वो सारे खूबी इसमें है। इसको देखते हुए 2021 में डिसाइड किया कि इंडियन गवर्नमेंट को और 56 C295 चाहिए। तो इंडियन गवर्नमेंट ने अपने तरफ से स्पेन के जो कंपनी है एयरबस, उस एग्जैक्टली वो लोग अपने तरफ से ये मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, तो उन लोगों के साथ बात किया। उन लोगों के साथ बात करने के बाद ये डिसाइड हुआ कि 16 जो C295 है ये आपका डायरेक्ट स्पेन से इंडिया आएगा और रिमेनिंग जो 40 C295 है वो इंडिया में ही बनेगा। अब इंडिया में कैसे बनेगा? इंडिया में ऑब्वियसली ये जो कंपनी है स्पेन के, ये लोग आके अपने तरफ से सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग नहीं करेगा, इसमें ऑब्वियसली इंडियन कंपनी भी आएगा। तो इंडिया के तरफ से टाटा ने अपने तरफ से आगे आया, टाटा ने अपने तरफ से एयरबस के साथ टाई अप किया और गुजरात के वडोदरा में एक प्लांट बिठाया गया, जिस प्लांट का इनॉग्रेशन कल हुआ। इस प्लांट में कहा जा रहा है कि आगे जाके 2031 तक राउंड अबाउट 40 C295 जो है वो मैन्युफैक्चरिंग किया जाएगा। इनिशियली ये जो मैन्युफैक्चरिंग होगा ये नो डाउट इंडिया के लिए ही होगा, इंडियन एयरक्राफ्ट मतलब इंडियन एयरफोर्स साथ ही साथ इंडिया के मिलिट्री जो है वो लोग ये यूज़ करेगा। और हो सकता है कि इन फ्यूचर जाके अगर ये मैन्युफैक्चरिंग हब को और भी बढ़ाया जाता है या फिर इन फ्यूचर अगर ऐसा कुछ सोच होता है at that point of time Spain के साथ इंडिया मिलके ये जो मैन्युफैक्चरिंग है ये मैन्युफैक्चरिंग करके इंडिया से भी एक्सपोर्ट करेंगे। मगर इसको लेके अभी भी कुछ पर्टिकुलर डिसीजन नहीं लिया गया है। अभी जो मैन्युफैक्चरिंग होगा वो है आपका इंडिया में। तो ये सब सुनने के बाद आपका पहला जो क्वेश्चन होगा, भैया ये जो प्रोजेक्ट है इसमें इंडियन गवर्नमेंट कितना स्पेंड कर रहा है? इक्कीस हजार करोड़ का इंडियन गवर्नमेंट टोटल इन्वेस्ट करेगा और यही इन्वेस्टमेंट होने के बाद इंडिया के पास आपका नया 56 C295 आएगा। पहले इंडिया के पास 6 ऑलरेडी है, इसका मतलब इंडिया के पास टोटल आपका 62 C295 आ जाएगा। तो आपका क्वेश्चन हो ही सकता है कि भैया एक ही फ्लाइट इतना सारा क्यों ले रहा है, इस, मतलब इतना सारा लेने का क्या ज़रूरत है? अगर इंडियन गवर्नमेंट चाहता तो डिफरेंट कंपनी के साथ टाई अप करके डिफरेंट कंट्री से भी तो अपने तरफ से फ्लाइट ले सकता था। ऑब्वियसली इंडियन गवर्नमेंट अगर चाहता तो डिफरेंट कंपनी के साथ टाई अप करके डिफरेंट कंपनी से ये फ्लाइट, डिफरेंट फ्लाइट खरीद सकता था। मगर अगर देखा जाए ये जो रेंज है, मतलब जो शॉर्ट मीडियम रेंज है, इस रेंज में no doubt one of the best है C295। ये सुनने के बाद आप बोल ही सकते हैं कि भैया स्पेन से ले रहे हैं, स्पेन का तो कभी नाम नहीं सुने हैं कि भाई स्पेन कभी ऐसा कुछ कर रहा है या फिर कोई मिलिट्री इक्विपमेंट्स बना रहा है। नो डाउट आज के डेट में अगर देखा जाए स्पेन अपने तरफ से अगर आप देखें कोई भी एमुनेशन हो या फिर कोई भी मिलिट्री इक्विपमेंट्स हो, उस लेवल पे मैन्युफैक्चर करके एक्सपोर्ट नहीं करते। मगर स्पेन का एक ही डिज़ाइन है, वो है आपका C295, जो वन ऑफ द बेस्ट है। आज के डेट में अगर देखें दुनिया में बहुत सारा कंट्री C295 खरीद के बैठा है, इवन वो लोग यूज भी कर रहे हैं। मतलब ये ऐसा है कि टेस्टेड भी है, बहुत साल यूज करने के बाद हर कंट्री के तरफ से जो फीडबैक है ये पॉजिटिव है। आज के डेट में अगर यूएस को भी देखें, यूएस भी परेशान है कि भाई स्पेन ने ये क्या डिज़ाइन बना दिया, ये जो एयरक्राफ्ट है इसका मेंटेनेंस कम है। अगर देखा जाए ये जो एयरक्राफ्ट है इसमें मतलब उड़ने के लिए जो जगह लगता है या फिर उतरने के लिए जो जगह लगता है वो भी काफ़ी कम है। On the other side by air में अगर कोई भी आपका फाइटर जेट हो या फिर कोई भी अगर दूसरा एरोप्लेन को अगर फ्यूल देना हो तो वो काम भी ये कर लेता है। अगर मिलिट्री कैपेबिलिटी के बारे में बात करें तो एक साथ ये 71 सोल्जर्स को कैरी कर सकता है, 48 ट्रूपर्स को कैरी कर सकता है। तो नो डाउट अगर आज के डेट में अगर देखा जाए इस रेंज पे C295 जो है ये वन ऑफ द बेस्ट है। और इसके वजह से दुनिया के different country, for example India, Canada, Bangladesh, Brazil, Mexico, Nigeria, Oman, Saudi Arabia और सूडान भी यही एयरक्राफ्ट यूज करता है। तो नो डाउट आपको इससे ये तो पता चल गया कि ये जो प्रोडक्ट है ये वन ऑफ द बेस्ट है। इस कैटेगरी में अगर देखा जाए कोई भी दूसरा प्रोडक्ट नहीं है जो इसको टक्कर दे। हो सकता है कि इससे मतलब अगर हम लोग यूएस में देखें, अगर हम लोग बोइंग को देखें तो हम लोग को पता चलता है कि उन लोगों के पास भी ऐसा प्रोडक्ट है, मगर वो जो प्रोडक्ट है वो इस लेवल पे नहीं है, एग्जैक्टली इससे लंबा है जो ऑलरेडी इंडिया यूज कर रहा है। तो इसके वजह से ही इंडियन गवर्नमेंट ने 2021 में ये डिसीजन लिया था और इंडियन गवर्नमेंट आज के डेट में स्पेन के साथ मिलके आगे जाके अपने तरफ से ये जो मैन्युफैक्चरिंग है ये करेगा। तो ये सुनने के बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, भैया मैन्युफैक्चरिंग क्या ये 100% इंडिया में बिल्ट होगा? नो, ये 100% इंडिया में बिल्ट नहीं होगा। जैसे मैंने आपको कहा जो फर्स्ट 16 C295 होगा वो आपका स्पेन से डायरेक्ट आएगा। उसके बाद ये जो बाकी रिमेनिंग 40 C295 है ये इंडिया में बिल्ट होगा। इनिशियली ये असेंबल होगा, कैसे असेंबल होगा ये मैं आपको बता देता हूँ। C295 बनाने के लिए टोटल 14,000 इक्विपमेंट का जरूरत होता है। ये सारे इक्विपमेंट्स में आगे जाके इंडिया में 13,000 इक्विपमेंट जो है वो मैन्युफैक्चरिंग किया जाएगा और रिमेनिंग जो इक्विपमेंट है वो आपका स्पेन से लाया जाएगा या फिर जो भी कंट्री से बनाता है वहां से लाया जाएगा। आप बोल सकते हैं तब तो ये असेंबल हो गया। इनिशियली अगर देखा जाए ये असेंबल ही है। On the other side Spain का ये कंपनी अपने तरफ से 37 इंडियन वेंडर्स को कांटेक्ट किया है, जो लोग आगे जाके ये C295 बनाने के लिए जो सामान जरूरत है वो इंडिया में ही बनाएगा और इंडिया में ही C295 को असेंबल करने में हेल्प करेगा। इसके अलावा भी अगर देखा जाए इनिशियली, मतलब पहले जब ये काम स्टार्ट होगा at that point of time हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं ये 48% जो पार्ट्स है, स्पेयर पार्ट्स है, वो स्पेयर पार्ट्स जो है वो इंडिया में बिल्ड होगा और आगे जाके ये जो अमाउंट है ये 75% तक जाएगा। नो डाउट ये जो टेक्नोलॉजी है ये स्पेन का है, ये एयरबस का है। On the other side Tata मिल के जो फैसिलिटी सेटअप किया है उसमें हम लोग का जो टारगेट है कि भाई हम लोग भी वो काम सीखे। पहले जो है हम लोग इस सामान जो लग रहा है वो लोग हम लोग बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं, उसके बाद इंपोर्ट करने के बाद उसको असेंबल किया जाएगा, वो भी कंप्लीट लेवल पे नहीं, एक पर्टिकुलर अमाउंट पे, जैसे मैंने आपको कहा कि 48%। और आगे जाके धीरे धीरे जब हमारे यहाँ का वेंडर वो बनाना स्टार्ट कर देगा, हमारे यहाँ वेंडर के पास भी वो सब टेक्नोलॉजी अवेलेबल होगा, at that point of time सारा सामान जो है वो इंडिया में बिल्ड होगा 75% तक। और अगर देखा जाए आउट ऑफ 14,000 जो टोटल स्पेयर पार्ट्स है C295 में, उसमें 13,000 जो स्पेयर पार्ट्स है वो इंडिया से ही हम लोग मैन्युफैक्चरिंग करेंगे और फिर C295 में यूज करेंगे। तो नो डाउट अगर देखा जाए ये one of the revolutionary step है आज के डेट में इंडिया में। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए इन फ्यूचर जाके हो सकता है कि इससे इंस्पायर होकर डिफरेंट अदर कंपनी, जैसे कि हम लोग बोइंग को ही पकड़ ले, बोइंग भी अपने तरफ से इंडियन गवर्नमेंट के साथ टाई अप करे या फिर फिर से मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हो जाए, बोइंग भी अपने तरफ से इंडिया में इन्वेस्ट करे, या फिर दूसरा भी जितना कंपनीज है जो कंपनीज अपने तरफ से फ्लाइट बनाते हैं, एयरक्राफ्ट बनाते हैं, वो कंपनी भी आगे आके इंडिया में अपने तरफ से सेटअप करे, जिससे नो डाउट इंडिया में जो जॉब का इशू है वो रिजॉल्व होगा, on the other side India में इन्वेस्टमेंट होगा, साथ ही साथ इंडियन गवर्नमेंट भी इसके साथ है और हम लोग के देश का कंपनी टाटा टाटा भी इसके साथ टाई अप करके आगे जाके ये इंडिया के ग्रोथ में one of the major pillar बन सकता है। तो ये 56 C295 बना के लेने के लिए जो टाइमलाइन सेट किया गया है वो है आपका 2030 के आसपास, हो सकता है 2031 तक चला जाए। और उसके बाद हम लोग ये भी देख सकते हैं कि आगे जाके इंडियन गवर्नमेंट अपनी तरफ से डिसीजन ले रहा है, इंडिया में जो मैन्युफैक्चरिंग हब है उस या फिर जो फैसिलिटी है टाटा के साथ उसको और भी ज़्यादा बड़ा कर रहा है। उसके बाद हम लोग यहाँ मैन्युफैक्चरिंग करके हम लोग यही C295 बाहर में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। चांसेस है इन फ्यूचर में हम लोग को ये देखने मिल सकता है। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। साथ ही साथ ये एक ऐसा न्यूज़ है आपको ये खुशी दिया है, क्योंकि आज के डेट में इंडिया भी अपने तरफ से एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है। On the other side India के और भी सारे प्रोजेक्ट्स है जो इन फ्यूचर जाके ये एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग को जितना ज़्यादा Made in India हो सके उतना ज़्यादा Made in India करने का कोशिश कर रहा है।
अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L को जाकर सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारे वीडियोस आपको वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आपका लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनको पता चल जाएगा कि आपका क्या टेस्ट है, आपको क्या देखना पसंद है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहेगा। इसके अलावा भी जब भी चैनल को आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा। डिफरेंट टाइम में डिफरेंट वीडियोस आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और आप वो वीडियो देख पाएंगे। ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।